हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम किसी भी व्यक्ति का नाम हम गणित में लिखना सीखेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपको किसी भी व्यक्ति का नाम गणित में लिखना है तो उसके लिए आपको कुछ बातें याद होनी चाहिए। देखिए, आप सभी को ए बी सी डी याद होगा, लेकिन इसको आप क्रम से याद रखिएगा। ए का मतलब एक, बी का मतलब दो, सी का मतलब तीन, और इसी तरह करके जेड तक, जेड का मतलब छब्बीस। इस प्रकार यदि क्रम से याद है तो आप किसी भी व्यक्ति का नाम गणित में लिख सकते हैं। चलिए इसको लिख के बताते हैं। फ्रेंड्स देखिए, जैसे आपको लिखना है मोहन, तो पहले मोहन को हिंदी में तो इस प्रकार लिखेंगे मोहन। अब मोहन को अंग्रेजी में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे फ्रेंड्स, लिखेंगे M O H A N, Mohan लिख लिए। अब मोहन लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब भी आपको पता है कि इसमें देखिए यम का मतलब कितना है, यम का मतलब तेरह, तो जहाँ यम लिखा है वहाँ पे तेरह लिख लेंगे, तो यम का मतलब तेरह, तो यहाँ पे तेरह लिखी है। ओ का मतलब कितना है फ्रेंड्स, देखिए ओ का मतलब यहाँ पे होगा आपका पंद्रह, तो ओ का मतलब पंद्रह है तो पंद्रह लिख लीजिए। यच का मतलब कितना है फ्रेंड्स, देखिए यच का मतलब यहाँ पे कितना है आपका, तो यच का मतलब है आठ, तो आठ लिख लेंगे। इसी प्रकार ए का मतलब होता है ए एक, ये तो सभी को पता होगा। एन का मतलब कितना होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए एन का मतलब चौदह है, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, चौदह लिख लेंगे। तो फ्रेंड्स जो यहाँ पे आ रहा है तेरह पंद्रह इक्यासी चौदह, ये आपका क्या हो जाएगा, गणितीय रूप हो जाएगा। इसे हम क्या करते हैं, ये बोल सकते हैं आप कोडिंग हो गई, यानी कि मोहन का कोडिंग रूप में किस तरह math के रूप में कैसे हो गया, तेरह पंद्रह अट्ठारह, अरे सॉरी दोस्तों इक्यासी चौदह। तो फ्रेंड्स जिसको आप ये बताएंगे कि ये यहाँ पे आप लगा देंगे डॉट, इस तरह लगाएंगे, इस तरह लगाएंगे ऐसे, तो अगला व्यक्ति समझ जाएगा कि तेरह का मतलब कितना, पंद्रह का कितना, आठ का कितना और एक का मतलब कितना होता है। तो इस प्रकार से हम किसी भी व्यक्ति का नाम हम गणित में आसानी पूर्वक लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार जैसे यहाँ पे लिख देते हैं हम श्याम, श्याम, ठीक है, श्याम का क्या होगा, देखिए यस एच वाई ए एम। तो फ्रेंड्स जो ये लिखे हैं इसका नाम, नाम आप कोडिंग में यानी कि गणितीय रूप में लिख के आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि इसका गणितीय रूप क्या हो सकता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।